Welcome back to Sarvagya Edutech बच्चों। तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे एक नए सब्जेक्ट को, जिसमें कि हम बात करेंगे सबसे पहले Modern History के बारे में। देखो, हमने Modern History को ही क्यों चुना आज, ठीक है, नए सब्जेक्ट के तौर पे हम Modern History क्यों स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप पी वाई क्यू एनालिसिस करो, ठीक है, तो आपको एक साफ-साफ ट्रेंड देखने को मिल जाएगा कि जो मॉडर्न इंडियन, अगर हिस्ट्री के टोटल 22 क्वेश्चन आ रहे हैं तो उसमें से एक बड़ा चंक आपका लगभग लगभग 14 से 15 क्वेश्चन आपके सिर्फ किस में से बन रहे हैं, Modern History में से बन रहे हैं। तो ये आपको इस तरीके से एनालिसिस करते हुए चलना है कि अगर आपको सब्जेक्ट स्टार्ट भी करना है या कोई नया सब्जेक्ट पढ़ना है तो किस तरीके से पढ़ना है या कौन से सब्जेक्ट को आपको अपनी फर्स्ट प्रायोरिटी देनी चाहिए। मैंने geography सबसे पहले इसलिए स्टार्ट किया था क्योंकि geography सबसे ज़्यादा टफ लगती है बट सबसे ज़्यादा स्कोरिंग है, क्योंकि अगर geography के मैप बेस्ड क्वेश्चंस को मैं अलग कर दूं, ठीक है, तो उसके बाद जो स्टैटिक सब्जेक्ट बचता है, अगर वो एक बार आपका क्लियर हो गया स्टैटिक, तो फिर चाहे किसी भी एग्जाम में किसी भी तरीके से आपसे घुमा फिरा के वो पूछ ले, आप उस क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर पाओगे। बट जब आप Modern Indian History या पूरे हिस्ट्री की बात करें तो पूरी हिस्ट्री में हमारे तीन फेजेस हमें पढ़ने पड़ते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट या सबसे पहले आता है आपका ancient history, जिसके कि क्वेश्चंस ठीक ठाक टफ आते हैं। उसके बाद आता है आपका नेक्स्ट medieval history, ये भी इसका भी अच्छे खासे प्रपोर्शन में आता है। और सबसे ज़्यादा प्रपोर्शन जो आता है that is your modern history. And इसी के साथ अगर आप एक चीज़ मिला दो that is art and culture. तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखते हुए चलनी है। अब देखो Modern Indian History हम स्टार्ट तो कर रहे हैं, अब देखो इसमें किस किस तरीके से हम पढ़ेंगे। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, हम ऐसे नहीं कि वर्ड टू वर्ड पढ़ेंगे, मैं आपको बेसिक थीम्स बताऊंगा, क्लियर, बेसिक जो चैप्टर्स होते हैं उनकी थीम्स बताऊंगा, और उसमें कोई अगर इंपॉर्टेंट फैक्चुअल इंफॉर्मेशन होगी जो कि आपके एग्ज़ाम के रिगार्डिंग बहुत ज़रूरी हो जाती है तो वो आपको बताया जाएगा। नेक्स्ट इसमें और क्या किया जाएगा, आपको पी वाई क्यूज़ को साथ साथ एनालिसिस, जिस हिसाब से पी वाई क्यू आए होंगे उस हिसाब से हम इनको एनालिसिस करते हुए चलेंगे। इसके साथ एक और चीज़ हम क्या करेंगे, हम जब नेक्स्ट चैप्टर आएगा तो पहले पिछले चैप्टर का रिकैप करेंगे, साथ साथ हम यहाँ पर लिंक करते हुए चलेंगे। देखो कोई भी सब्जेक्ट पढ़ो, लिंक करते हुए चलो। अब देखो होगा क्या, क्योंकि हिस्ट्री है, ऑलरेडी सब चीज़ लिखी जा चुकी है, ठीक है, इसके लिए आप कोई भी सोर्स उठा सकते हो। वैसे तो देखो ज़्यादातर लोग स्पेक्ट्रम लेते हैं, ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ एडिशनल सोर्स अगर आपको एग्जाम में एस करना है तो मैं बता देता हूँ, एनसीईआरटी, न्यू वाली एनसीईआरटी की भी मैं बात कर रहा हूँ। न्यू वाली एनसीईआरटी में आप ले सकते हो सबसे पहले क्लास एट्थ, उसके बाद आप सीधा आ सकते हो किस पे, क्लास ट्वेल्थ में। और क्लास ट्वेल्थ में जब आप देखोगे तो तीन पार्ट है। पार्ट फर्स्ट में आपका एंशिएंट है, ठीक है, पार्ट सेकंड में आपका मेडिवल है, क्लियर, और पार्ट जो थर्ड है दैट इज ऑफ मॉडर्न। तो आपको मॉडर्न के लिए तो ये थर्ड पार्ट कर लेना है। अगर आप और अच्छे से डिटेल स्टडी करना चाहते हो तो अगर आप कर पाओ तो ओल्ड एनसीईआरटी कर लो, ठीक है। ओल्ड एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ की आपको मिल जाएगी जो कि आर एस शर्मा वाली है। तो ये आपको ध्यान रखते हुए चलना है। तो अब देख लेते हैं हमारा टॉपिक कहाँ से कितना स्टार्ट होगा। तो सबसे पहले जो modern indian history है इसको किस हिसाब से हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर समझो, देखो हुआ क्या था, जब हम बात करते हैं ट्रेड रूट की, हमारी जो हिस्ट्री है ना उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो रही है दैट इज कॉमर्स, या फिर किसी कंट्री के कमर्शियल इंटरेस्ट। अगर किसी कंट्री के कमर्शियल इंटरेस्ट फुलफिल हो रहे हैं तो उसे ज़्यादा हाथ पैर मारने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर किसी कंट्री के कमर्शियल इंटरेस्ट फुलफिल नहीं हो रहे हैं तभी वो क्या करेगा, कुछ चेंज लाना चाहेगा ताकि उनका ट्रेड और बढ़ सके। अब देखो हुआ क्या, जो आपने देखा होगा ऑटोमन एम्पायर, जिनके ऊपर अभी एक नई सीरीज भी बनी है, इस ऑटोमन एम्पायर ने क्या किया था, जो ट्रेड रूट था आपका, जो सिल्क रूट की आप बात करते हो, ancient India के टाइम पे हमारा सिल्क रूट था, उसमें आपका ऑटोमन ने आके उसको कैप्चर कर लिया। कैप्चर करने के बाद उन्होंने जितने भी यूरोपियंस थे उन पे वहां पर एडिशनल टैक्सेस लगाने शुरू कर दिए। अब अगर उनकी मर्चेंडाइज पे जो इंडिया से जा रहे हैं एडिशनल टैक्स लगेंगे तो वो मर्चेंडाइज क्या हो जाएंगी, यूरोप में महंगी हो जाएंगी। इतना तो समझ पा रहे होंगे, ठीक है। उसके प्राइस महंगे हो गए। अब प्राइस अगर कॉम्पिटिटिव नहीं रहेंगे तो यूरोपियंस को नुकसान होगा, क्योंकि मार्केट तो अपने हिसाब से चलेगा ना, तो वो लोग उस सामान को खरीदेंगे नहीं, वो इन कंपैरिजन टू कौन सा सामान खरीदेंगे जो अरब मर्चेंट्स लेके जाएंगे। तो यूरोपियन ट्रेडर्स को यहाँ पे नुकसान हो रहा था। अब यूरोपियन ट्रेडर्स ने क्या सोचा, भैया इसका कुछ तो करना पड़ेगा। ये सब कहानी जो शुरू होती है वो हमारी 1453 में होती है, जब कॉन्स्टेंटिनोपल हमारा ऑटोमन टर्क्स के पास पहुंच गया। अब यहाँ पर देखो अरब्स को तो फायदा हो गया, यूरोपियन ट्रेडर्स को नुकसान हो रहा है। अब यूरोपियन ट्रेडर्स हैं वो जितनी भी कंपनीज है ज़्यादातर गवर्नमेंट ओन्ड है, तो अगर सरकार को नुकसान होगा तो सरकार क्या चाहेगी कि भैया कुछ तो करो। अगर वो ट्रेड पे या उस रूट पे ऑटोमन्स बैठे हैं तो उन्होंने क्या सोचा, चलो एक काम करते हैं कोई और रूट देखते हैं।
ठीक है, तो वो एक नया रूट ढूँढने के लिए निकल गए। अब जब ये नया रूट ढूँढने वाले थे तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट उनके लिए क्या मदद करी? शिप बिल्डिंग ने मदद करी। क्यों? अगर आप लैंड की बात करो और आपको थोड़ा सा वर्ल्ड मैप के बारे में पता है तो ये वाला एरिया आप देख पा रहे होंगे, ये इस तरीके से जाता था आपका, यहाँ से ये वाला, ये वाला एरिया है आपका कॉन्स्टेंटिनोपल का, यहाँ पर आपका कौन बैठ गया? ऑटोमन। ठीक है, इस पॉइंट में अगर ऑटोमन एम्पायर आके बैठ गया आपका तो उससे अब नुकसान क्या होने लग गया। अब यहाँ देखो ऑटोमन बैठ गया यहाँ पे, अब जो भी सामान इस रूट से जाएगा उस पर क्या लगेगा? टैक्स लगेगा। अब टैक्स लगेगा तो उससे क्या हो जाएँगे? प्राइस राइज हो जाएँगे, जिससे प्रॉफिट कम होगा। किसका? यूरोप का। तो उसीलिए यूरोपियन ने क्या करा, हम लोग इस वाले ट्रेड रूट को यूज नहीं करेंगे क्योंकि इससे तो नुकसान हो रहा है। अब वो क्या करेंगे, यहाँ पर देख लेते हैं, वो इधर की तरफ से कहीं से, यहाँ से अगर आप बात करें अफ्रीका के कोस्ट को पूरा क्रॉस करते हुए, मैं आपको थोड़ा सा वर्ल्ड मैप बना के दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपका ये यूरोप है, ठीक है, और सॉरी, ये यहाँ पर इस तरीके से आपका अफ्रीका है और यहाँ पर, ठीक है, तो जो ये रूट था यहाँ से जाने वाला, ये तो हो गया बंद। अब यहाँ पर क्या हो गया, जितने भी यहाँ पे कंट्रीज होंगी, जैसे कि पोर्चुगल, इधर पे फ्रांस हो गया, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा क्या, ब्रिटिश, ठीक है, इधर पे यहाँ पे आपका स्पेन भी हो जाएगा। ये सब क्या करेंगे, नए ट्रेड रूट ढूंढना चाहेंगे। अब यहाँ तो हो गई देखो इंडिया की बात, इधर पे ही आपका एक और कंट्री आपको देखने को मिलेगी, दैट इज अमेरिका। तो अब ये कंट्रीज जो होती है यहाँ पे यूरोपियन कंट्रीज, ये इनमें दौड़ लग जाती है कि भैया चलो नया लैंड रूट, ये नया रूट ढूंढते हैं। तो यहाँ से आपका इंडिया के लिए तो ये रूट खोजा गया, फिर एक रूट आपका इधर के लिए खोजा गया जो कि अमेरिका में गया। क्लियर? जब ये रूट खोज रहे थे तो तभी हमें दो टर्म देखने को मिलते हैं जो शायद आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यूपीएससी इसी तरीके से आपके साथ कभी-कभी खिलवाड़ कर सकता है। कैसे? यहाँ पर देखो, एक होता है आपका क्या, ओल्ड वर्ल्ड, एंड सेकंड होता है आपका क्या, न्यू वर्ल्ड। अब ये क्या होता है, देखो ओल्ड वर्ल्ड क्या होते हैं, जो भी आपका एशियन कंट्रीज हैं, ठीक है, ये सब आ गए किसका पार्ट, ओल्ड वर्ल्ड का।
और जो भी नई डिस्कवर्ड कंट्रीज हैं, फॉर एग्जांपल अमेरिका हो गया, इधर वाला पार्ट हो गया, साउथ अमेरिका हो गया, जिसके बारे में लोगों को पहले नहीं पता था, बाद में पता लगा, वो सब क्या हो गए, न्यू वर्ल्ड का पार्ट हो गए। अब देखो ऐसा ही एक क्वेश्चन, हालांकि CAPF में तो नहीं, पर UPSC एक बार पूछ चुका है कि ऐसी कौन सी तीन क्रॉप है, three crops that were taken from, taken from old world, sorry new world to old world. तो ये आपको याद रखना है कि ऐसी कौन सी तीन क्रॉप्स हैं जो न्यू वर्ल्ड से आपकी ओल्ड वर्ल्ड की तरफ लाई गई थी। अब ये कौन कौन सी थी? पोटैटो, टोमेटो एंड टबैको। ठीक है, कौन लाया था पोटैटो, टोमेटो, टबैको? ये सब आपके portuguese हमारे यहाँ पर लेके आए थे। तो I hope आपको यहाँ तक का तो समझ आ गया होगा। ये जो ट्रेड रूट था ये बंद हो गया था because of the Ottomans. अब ऑटोमन्स ने इस ट्रेड रूट को बंद किया तो यूरोपियंस दूसरा ट्रेड रूट ढूंढने के लिए निकल पड़े। अब जब वो दूसरा ट्रेड रूट ढूंढने के लिए निकले तो कौन सा ट्रेड रूट मिला? तो वास्को डी गामा, जो कि कहाँ के हैं? portuguese के हैं। ठीक है, portuguese के हैं, पोर्चुगल के हैं, उन्होंने यहाँ से ये ट्रेड रूट ढूंढा। सबसे पहले ये कहाँ पे पहुंचे? ये केप वर्देस पे पहुंचे। फिर इन्होंने यहाँ से ट्रैवल शुरू किया, फिर केप ऑफ गुड होप पे पहुंचे। फिर ये यहाँ से केप ऑफ गुड होप से थोड़ा सा आगे बढ़े और इस वाले पॉइंट पे यहाँ पर पहुंचे। फिर यहाँ से इनको एक गुजराती ट्रेवलर मिला। फिर ये गुजराती ट्रेवलर के साथ ये कहाँ पर आए? इंडिया में आए और इंडिया में सबसे पहले इस पॉइंट पे पहुंचे, यानी कि सदर्न इंडिया में पहुंचे। फिर इन्होंने अपना एक्सपेंशन करना स्टार्ट हुआ, वो हम लेटर ऑन अभी पढ़ेंगे। तो ये था बेसिक ट्रेड रूट ऑफ किसका? पोर्चुगल या यूरोपियंस का। तो अरब ने तो यहाँ पर बोल दिया हम तो जाने नहीं देंगे, ठीक है, अब जाने नहीं देंगे तो नया रास्ता खोज लेंगे। तो ऐसा भी हो सकता है कि ज़रूरी थोड़ी ना, अगर आप यहाँ पे डोमिनेंस दिखाओगे तो हम कोई और रूट ढूंढ लेंगे जहाँ पर आपका डोमिनेंस ना हो, और वहाँ पर अगर आपका डोमिनेंस नहीं होगा तो हमारी मर्जी, हम जैसे चाहे ट्रेड करें। फिर तो इनके लिए ये ट्रेड भी अच्छा खासा प्रॉफिटेबल हो सकता है। और इवन अगर आपको बताऊं, वास्को डी गामा जब अपने बार यहाँ से पहली बार ट्रेड करके गया था तो वो अपना जितना भी उसने पैसा लगाया था उसका 600 टाइम्स उसने प्रॉफिट कमाया था। इसको देख के पूरे यूरोप में, और सबसे पहले बात करूँ तो पूरे पोर्टुगल में एकदम से लगा कि ओके ये ट्रेड तो बहुत प्रॉफिटेबल है। फिर पोर्टुगल को देख के फिर किनको आने लगा इसमें इंटरेस्ट, फिर आए आपके डच, फिर आए इंग्लिश, फिर लेटर ऑन आए फ्रेंच, फिर एक डेनिस भी आए थे बीच में, बट डेनिस का इतना कुछ हम नहीं पढ़ते, तो डेनिस नहीं पढ़ेंगे हम, बाकी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे।
तो अब इन सब चीज़ें होने से पहले, सबसे पहले दुनिया को डिवाइड कर दिया गया था बाय पोर्चुगल और स्पेन, क्योंकि उस समय यही दो मेजर पावर्स थी। ठीक है, इन्होंने एक ट्रीटी करी, वो ट्रीटी क्या थी? ट्रीटी ऑफ टॉर्डेसिलास। कब हुई थी? 1494 में। ये वाली लाइन, इन्होंने एक लाइन बनाई आपकी, ठीक है, एक इमेजिनरी लाइन बनाई जो कि मिडल ऑफ अटलांटिक जाएगी आपकी। ठीक है, अब इन्होंने क्या बोल दिया कि इस लाइन से जो भी वेस्ट में है, क्लियर, और वो आपका किसके पास चला जाएगा? वो आपका होगा स्पेन के पास। और इस लाइन से जो भी ईस्ट में है वो आपका किसके पास चला गया? पोर्चुगल के पास चला गया। तभी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि वास्को डी गामा इधर को ही क्यों आए, वो इधर क्यों नहीं गए, जबकि ये तो पास था, अमेरिका तो और भी पास था। अमेरिका कौन गया? कोलंबो गया। ठीक है, कोलंबस थे वो अमेरिका गए थे, हालांकि वो आना इंडिया चाह रहे थे पर चले अमेरिका गए, वो भी एक अलग कहानी है। पर अभी यहाँ पर आप ये समझो, ये ट्रीटी आपसे पूछी जा सकती है, ट्रीटी ऑफ टॉर्डेसिलास। क्लियर, तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो वेस्टर्न कंट्रीज थी वो दे दी गई स्पेन को। तभी आप देखोगे इस पूरे एरिया में कहीं भी स्पेनिश इन्फ्लुएंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, जबकि ये जो पूरी वेस्टर्न कंट्रीज है वहाँ सबसे ज़्यादा कल्चर जो देखा जाता है that is of Spanish culture. Clear, तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। तो यहाँ पर बोल दिया गया कि आधा तेरा आधा मेरा। अब यहाँ पर देखो हुआ क्या, अब फिर यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट आप है, आते हैं आपके पोर्चुगीज नेविगेटर, क्योंकि ट्रेड रूट ढूंढने तो निकले पर कैसे ढूंढे। सबसे पहले अगर आप बात करोगे यहाँ पर किसके बारे में बात करनी चाहिए मैं, बार्दोमियो डियास के बारे में। ये जो आपका केप ऑफ गुड होप है यहाँ तक तो आ रखे थे इन्होंने, यहाँ से पोर्चुगल से यहाँ तक का रास्ता तो इन्होंने सेल करके ढूंढ लिया था। अब ये क्या चाह रहे थे, इससे आगे ढूंढे। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर आपको ट्रेड रूट के बारे में किसी के बारे में आए या इस तरीके का क्वेश्चन आ जाए कि इंडिया के लिए जो ट्रेड रूट ढूंढा गया था उसमें किस किस का मेजर रोल रहा है, तो सबसे इंपॉर्टेंट थे वो कौन है, नेविगेटर, जिनका नाम ही नेविगेटर रख दिया गया, बार्थोलोमियो डियाज। ठीक है, ये कहाँ तक आए थे, केप ऑफ गुड होप। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट आपके आ जाते हैं दी वास्को डिगामा। ये कहाँ पर आए थे, 1498 में इंडिया आए थे। सबसे बेसिक फैक्ट बच्चे बच्चे को पता है, आई होप आप सबको इतना तो पता होगा। किसकी हेल्प से आए थे, गुजराती पायलट थे अब्दुल मजीद। ठीक है, क्या पता यूपीएससी पूछ ले, वरना ये वन डे एग्जाम में तो पूछा जा सकता है, तो ज़रूरी नहीं है ये वीडियो सिर्फ यूपीएससी करने वाले बच्चे ही देखें, अगर एसएससी कर रहे हैं या ग्रुप सी की तैयारी कर रहे हैं वो लोग भी देख सकते हैं, उनको एक ब्रीफ ओवरव्यू मिल जाएगा और इसमें से कोई भी फैक्ट होगा तो वो कभी गलत नहीं करेंगे।
अब आगे चलते हैं। तो जब वास्को डी गामा आए तो उन्होंने अपनी जो पहली फैक्ट्री है वो कहाँ पर स्टैब्लिश करी, वो करी कालीकट में। ठीक है, कालीकट में करी अंडर पेड्रो अल्वारेज कैब्रल के अंडर। ठीक है, तो ये थे उस समय के आप गवर्नर बोल सकते हो एक तरीके से। हालांकि जो सबसे पहले गवर्नर आप बोलोगे that is your Almeida. ठीक है, और जो ट्रू गवर्नर के फॉर्म में आए थे वो थे कौन आपके, अल्फोंसो डी अल्बुकरेज। ठीक है, स्पेलिंग थोड़ा सा आगे पीछे हो सकती है बट आप नाम याद रखो ना। क्लियर। तो कैलिकट में फैक्ट्री स्टेब्लिश हुई थी, सबसे पहली फैक्ट्री हुई थी किसके अंडर, पेड्रो अल्वारेज कैब्राल के अंदर। फिर वास्को डी गामा लेटर ऑन पहली बार आए, उसके बाद दोबारा आए थे ये अराउंड एंड अराउंड 1511 के समथिंग ये शायद दोबारा आए थे। फिर इन्होंने आके कन्नौर में, कोचिन में फैक्ट्री स्टेब्लिश करनी शुरू करी। तो आपको तीन इंपॉर्टेंट साइट याद रखनी है जब भी portuguese की आएगी, कैलिकट, कन्नौर, कोचिन। क्लियर, ये तीन आपको ध्यान रखता चलना है। ट्रेड रूट देख लेते हैं किस तरीके से आए थे। तो ये था उनका पूरा ट्रेड रूट। पहले वो केप ऑफ गुड होप में रुके, फिर उसके बाद वो इंडिया पहुंचे। इंडिया जब वो पहुंचे तो उनकी जो स्वागत था वो किसने किया था, ज़ेमोरिन ने किया था। ठीक है, कैलिकट में वो पहुंचे थे और वहां पर उनका स्वागत ज़ेमोरिन ने किया था। अब ज़ेमोरिन में जब उन्होंने ट्रेड करना स्टार्ट किया, फिर उन्होंने आपका कैलिकट में फैक्ट्री भी स्टैब्लिश कर ली। उसके बाद सबसे पहले आपके जो पोर्चुगल के रूलर थे उन्होंने गवर्नर बना के भेजा किसको, फ्रांसिसो दे अल्मीडा को भेजा। क्लियर। अब ये फ्रांसिसो दे अल्मीडा ये एक बहुत इंपॉर्टेंट आपके गवर्नर हो जाते हैं क्योंकि इनकी एक थ्योरी है that is blue water policy. ये क्या चाहते थे, ये पूरे इंडियन ओशन को डोमिनेट करना चाहते थे। They want to become master of Indian Ocean. ठीक है, तो वो बनना चाहते थे मास्टर ऑफ इंडियन ओशन। अब इसी पॉलिसी को दो नाम से जाना जाता है, ब्लू वाटर पॉलिसी। हालांकि ये ब्लू वाटर पॉलिसी के बारे में तो एक दो बार यूपीएससी पूछ चुका है, बट इसी को एक और नाम से भी जाना जाता है, that is your cartage system, जिसमें कि portuguese क्या करते थे, टैक्स लिया करते थे आपका। कोई भी अगर नेवल शिप जा रहा है अदर देन portuguese तो वो उनसे क्या लेंगे, टैक्स लेंगे, because they consider themselves as the master of Indian Ocean. अब अगर आप किसी को मास्टर समझ रहे हो या खुद को मास्टर समझने लग गए हो तो फिर आप बाकियों को ट्रेड करने कैसे दोगे? तो जो भी इंडियन ओशन के थ्रू ट्रेड करेगा उससे क्या लिया जाएगा, टैक्स लिया जाएगा, जिसकी वजह से लेटर ऑन इन्हें बहुत सारी प्रॉब्लम्स आनी शुरू हुई। इनका तो एक डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट भी हो गया था, किसके साथ, with the combined army of Egypt, Arab and Gujarat.
अरे ठीक है, तो इन तीनों की कंबाइंड आर्मी के साथ इनका एक कॉन्फ्लिक्ट भी हमें देखने को मिलता है, जिसके बारे में हम लेटर ऑन आगे पढ़ेंगे। नेक्स्ट इसमें देखो इस तरीके की आपकी एक ब्लू वाटर पॉलिसी थी। हालांकि अगर आप लोग मूवीज़ वगैरह देखते हो तो जरा मेरे को जरा बताना कि कौन सी मूवी का सीन है। अगर कोई टैक्स नहीं दे देता, मैंने ये क्यों डाला, देखो अगर कोई कंट्री, ठीक है, या कोई भी शिप है जो इंडियन ओशन से ट्रैवल कर रही है, if they denied the tax to the Portuguese, तो वो क्या करते थे, इन्हें सीधा उड़ा दिया करते थे। क्लियर, कोई पीस नहीं होता था, कोई मीडिएशन नहीं होता था, सीधा सीधा वो उन पे तोप लगाते थे और उड़ा दिया करते थे उनके शिप्स को। अब नेक्स्ट देख लेते हैं इसमें और क्या इंपॉर्टेंट होता है। अल्फोंसो दी अल्बुकर्क, ये थे रियल फाउंडर, इनको माना जाता है real founder of Portuguese empire. अब ऐसा क्यों? अल्मीडा आए, उन्होंने बहुत सारे स्टेप लिए, बट अगर आप एविडेंशियल स्टेप्स जिसने कि on the ground Portuguese empire को स्ट्रेंथन किया, पोर्चुगीज एम्पायर को वो एक स्टैंड ला के दिया जो कि एक ट्रेडिंग कंपनी या एक कंट्री को चाहिए होता है अपनी कॉलोनीज बनाने के लिए, तो वो किसने दिया? अल्फोंसो दी अल्बुकर्क ने। अब इन्होंने ऐसा क्या क्या कर दिया था तो वो देख लेते हैं। सबसे पहले इन्होंने क्या किया था, इन्होंने शिप बिल्डिंग को परमिट दिया, यानी कि जो भी शिप्स आपकी जाएंगी उन वो उनके पास परमिट होना चाहिए। वही ये क्या था, extension of blue water policy. तो जो ब्लू वाटर पॉलिसी मैंने अभी किसकी, अल्मीडा की आपको बताई है, उसी का एक्सटेंशन किया अल्मीडा की वाटर पॉलिसी में। इन्होंने एक चीज क्या कर दी कि अब से जो भी शिप जाएंगी उनके पास परमिट होना चाहिए। If they have permit, अब परमिट किससे खरीदना पड़ेगा, पोर्चुगल से, पोर्चुगीज से खरीदना पड़ेगा। अगर उनके पास परमिट होगा तो दे विल अलाउ देम, और अगर परमिट नहीं होगा तो वो उनको वहां पे टैक्स देना पड़ेगा, नहीं दे पाएंगे तो फिर लड़ाई हो गई, सिंपल सी बात। सेकेंड एविडेंशियल स्टेप इन्होंने लिया, इन्होंने गोवा को जीता from the sultan of Bijapur. तो ये आपसे सवाल पूछा जाता है कि जो गोवा था वो बिफोर पोर्टुगीज किसके अंडर आया करता था, तो वो आता था आपका बीजापुर के अंदर। क्लियर। और कब जीता इन्होंने, 1510 में। इतना आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। अनदर इंटरेस्टिंग फीचर इनके टाइम में जो हुआ था that is abolition of sati. हालांकि अगर आप अबॉलिशन ऑफ सती की बात करोगे तो modern indian history में इसका सबसे रिमार्केबल एग्जाम्पल किसने पेश किया था, राजा राम मोहन रॉय ने, जिन्होंने किसकी बात करी थी? अबॉलिशन ऑफ सती की इन 1929, जो कि हम आगे जाके पढ़ेंगे। बट बिफोर राजा राम मोहन राय या और किसी के द्वारा करने से पहले अगर आपको बात करें तो अल्बुकर्क थे जिन्होंने सबसे पहले सती को अबॉलिश करना स्टार्ट किया था। अब ये इन्होंने इसलिए नहीं करा था, एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं करा था, ये इन्होंने रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से करा था। ये आपको अच्छे से याद रखना है। क्यों? क्योंकि portuguese क्या कर रहे थे, क्रिश्चियनिटी को भी स्प्रेड करना चाहते थे। अब ये इनका एक टैक्टिक्स था। अभी क्रिश्चियनिटी स्प्रेड करने के लिए ऐसा नहीं कि इनको धर्म धर्म से कुछ प्यार था, मतलब okay they were religious people, but Christianity को स्प्रेड करने के पीछे एक और कारण था। अब ये कारण क्या था? ये कारण सिंपली ये था कि जो आपके, जो पोप होते हैं पोर्चुगल वगैरह में, तो उन्होंने साफ-साफ बोल दिया था कि जो भी लोग क्रिश्चियनिटी को स्प्रेड करेंगे और क्रिश्चियनिटी को स्प्रेड करने के लिए जितनी भी लैंड वो एक्वायर करेंगे, ठीक है, दैट वाज टैक्स फ्री, वो टैक्स फ्री हो जाएगी एक तो, और वो चाहे जितनी लैंड एक्वायर कर सकते हैं। तो क्रिश्चियनिटी को स्प्रेड करने के पीछे इनके ये दो कारण थे कि वो जितनी चाहे कॉलोनीज बना सकते हैं। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। Abolition of sati, second acquiration of Goa from Bijapur in 1510। फिर इन्होंने क्या करा, कुछ इंपॉर्टेंट क्रॉप्स इंडिया में लाए, जैसे कि टबैको, कैश्यू। ये याद रखना है आपको, कैश्यू भी बाहर से आई थी, कैश्यू भी इंडिया में नहीं थे। क्लियर। फिर अल्फोंसो ने एक और चीज स्टार्ट की, उन्होंने फर्स्ट portuguese मिंट स्टार्ट करी। मिंट क्या होती है? जो कि कॉइन्स बनाती है। क्लियर। तो इन्होंने गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज के कॉइन स्टार्ट करने, स्प्रेड करने स्टार्ट किए, जिन पे कि portuguese किंग के बैज होंगे। नेक्स्ट आपके इंपॉर्टेंट गवर्नर आते हैं नीनो दी कुना, और ये वन ऑफ द इंपॉर्टेंट है और आई थिंक लास्ट सबसे इंपॉर्टेंट यही है। क्यों? क्योंकि इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट काम किया था। अब इन्होंने किया क्या था, इन्होंने गोवा को कैपिटल बना दिया था आपका। ठीक है, तो वो देख लेते हैं। सबसे पहले इनके बारे में जो इंपॉर्टेंट, अ, कहा जाता है, that is during इस time the ruler of Gujarat was Bahadur Shah, और इसी समय पे कुछ कंट्रोवर्सी भी होना स्टार्ट हो गई थी। He compelled Bahadur Shah to sign treaty of Bassein. ठीक है, ऐसे ही एक ट्रीटी ऑफ बसेन आप आगे भी पढ़ेंगे विद दी मराठा। कब? जब रघुनाथ राव के बारे में आप पढ़ोगे। ठीक है, जब रघुनाथ राव और माधव राव।
राव के बीच में पेशवाशिप को लेके कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, तो ट्रीटी ऑफ बसेन वहां भी होता, यहाँ भी हुआ था। तो ध्यान रखना कौन से वाली ट्रीटी की बात कर रहे हैं। On the basis of treaty Bassein, Bahadur Shah gave Bassein to the Portuguese, तो portuguese को ये दे दिया गया। Clear. The defeated Bahadur Shah was killed by Portuguese friend on a ship and his body was thrown in the Arabian Sea. और जब ऐसा हुआ फिर एक और बैटल हुई with the Ottoman Empire, this is known as siege of Diu. Clear. तो इन्होंने दमन एंड दीव को भी एक्वायर किया। अब ये जो बहादुर शाह थे इनको मारा कैसे गया था, इनको शिप पे बुलाया गया था फॉर मीडिएशन और फिर इनको वहां पर मर्डर कर दिया गया था। ये हिस्टोरियंस ने बना, बताया है हम लोगों को। क्लियर। तो ये पूरी की पूरी आपकी क्या है, टाइमलाइन है, इसको एक बार पढ़ लीजिए। 1498 वास्को दी गामा आए कैलिकट में जमोरिन। 1503 में पहली portuguese फोर्ट स्टेब्लिश हुआ कहाँ पर, कोची, नाउडेज कोची बोला जाता है। कहाँ पर पड़ता है ये, केरला। फिर 1505 में सेकंड portuguese फोर्ट कन्नौर में, तो याद रखना है कोचिन, कन्नौर, कालिकत। नेक्स्ट, फिर 1509 में इनका एक युद्ध होता है with the combined fleet of Egypt, Arab, Zamorin, जिसमें कि portuguese जीत जाते हैं और उन्होंने बैटल ऑफ ड्यू को जीता। इसी को हम क्या बोलते हैं, सीज ऑफ ड्यू। फिर 1510 में कैप्चर किया गया गोवा को फ्रॉम बीजापुर, ठीक है, बाय अल्फोंसो अल्बुकर्क। फिर 1530 में यानी कि आफ्टर 20 इयर्स नीनो दी कूना ने, ठीक है, यहाँ लिख लो, इसको डिक्लेयर कर दिया as the capital of Portugal India. 1535 में ड्यू कंप्लीटली क्या हो गया, सब्जुगेट हो गया था, तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर कुछ और चीजें हैं, 1539 में Portuguese Diu is under the siege, तो ये आपको ध्यान रखना है। 1559 में दमन को, तो पहले दीव को कैप्चर किया, फिर दमन को कैप्चर किया गया। क्लियर। फिर 1612 में Surat is lost to English, ठीक है। पहले इन्होंने क्या किया था, अगर आप बात करें तो portuguese ने अकबर से बात करनी स्टार्ट करी, ठीक है, अकबर के टाइम तक ये आ गए थे, ठीक है। अकबर का टाइम पीरियड कब से कब तक है जरा बताओ, सोचो कब से कब तक है। 1526 से लेके 1605 तक के लगभग का है आई थिंक, अगर मेरा एग्जैक्ट अनुमान सही है, हाँ, तो लगभग लगभग इतना ही है। तो इस समय पे आपके portuguese आ ही गए थे, तो उन्होंने अकबर से बात करनी शुरू करी। तो अकबर ने सूरत पहले, सबसे पहले किसको मिला, portuguese को मिला। लेटर ऑन जहांगीर के कोर्ट में कौन आए थे, बताओ कौन आए थे जहांगीर के कोर्ट में? हॉकिंस आए थे, ठीक है। फिर उन्होंने वहां से क्या लिया था? इंग्लिश के लिए सूरत फैक्ट्री स्टेब्लिश करने का फरमान ले लिया था या परमिशन ले ली थी। अब 1661 में क्या हुआ? बॉम्बे किसको मिल गया? इंग्लिश को मिल गया इन डाउरी। अभी डाउरी में क्यों ये अंग्रेज भी डाउरी में मानते हैं? बिल्कुल मानते हैं जी, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश के एक प्रिंस थे, यानी कि ब्रिटेन के एक प्रिंस थे, उनकी शादी हुई कैथरीन ऑफ ब्रिगेंजा, जो कि एक पोर्चुगल प्रिंसेस थी, तो उनकी डाउरी में जो बॉम्बे है वो दे दिया गया किसको? इंग्लिश को। और इंग्लिश ने उसको किसको दे दिया? इनके ब्रिटिशर्स ने उसको किसको दे दिया? ईस्ट इंडिया कंपनी को, कि भैया हमारी तरफ से बॉम्बे को आप संभालो। क्लियर? तो ये आपको ध्यान रखते हुए चलना है। नेक्स्ट 1961 पे आ जाते हैं कट्टू, और portuguese ने अपना सारा का सारा कॉलोनियल जितनी भी आउटपोस्ट थी वो छोड़कर चले गए। इंडियन आर्मी ने यहाँ पर जीत लिया। तो इसको ऑपरेशन को नाम क्या दिया गया था, आपको याद होना चाहिए इस ऑपरेशन का नाम क्या है। चलो ये आपका होमवर्क है कि इस ऑपरेशन का नाम क्या है जिससे कि पोर्चुगल आपके इंडिया को छोड़ के गए थे। अच्छा, पोर्चुगल के बारे में खास बात, Portuguese was the first one to arrive in India and the last one, ठीक है, last one to go from the India. तो सबसे पहले आए भी पोर्चुगल थे और सबसे लास्ट में गए भी पोर्चुगल थे। अब portuguese स्टेट कहाँ कहाँ पर है, तो ये आप देख सकते हो, ये कुछ आपके जगह है जो मेन मेन है आपकी, ठीक है। तो पोर्चुगल का ये आप लोग देख सकते हो, इसमें हालांकि इतना कुछ ज़्यादा है नहीं। First European to come in India and they were last to leave this land, 1961 में गए थे, तो इस तरह के बीचेस वो छोड़ के गए, ठीक है। पोर्चुगल एडमिनिस्ट्रेशन देख लो, सबसे नीचे होते हैं फैक्टर्स। तब से मैं बोल रहा हूँ ना, फैक्ट्री स्टैब्लिश करी गई, फैक्ट्री स्टैब्लिश करी गई। इस फैक्ट्री का मतलब होता क्या है? देखो ये फैक्ट्री का मतलब आज की current कॉन्ट्रैक्ट्स की फैक्ट्री से मत समझ लेना, वहां पर कोई प्रोडक्शन वगैरह नहीं होता था। It was more like a fort, ठीक है, किला होता था वो, ठीक है, फोर्ट होता था, फोर्ट सेटलमेंट जहां पे आपके यूरोपियंस रहते थे और अपना सारा एडमिनिस्ट्रेशन संभालते थे। तो अब ये जो फैक्ट्री होती है इसको जो रूल करेगा या इसको जो एडमिनिस्टर करेगा, those people were known as factors. इनके ऊपर आ जाते हैं वेडोर दे फजेंडा, नहीं याद रहे कोई दिक्कत नहीं, और सबसे ऊपर आते हैं आपके वाइसरॉय, ठीक है। सेम अगर मैं कंपैरेटिव एनालिसिस करूं विद दी ब्रिटिश, सबसे ऊपर सेम वाइसरॉय, फिर उनके नीचे आते हैं गवर्नर, और गवर्नर के ही आपके आ, क्या बोल सकते हैं सिमिलर लाइंस पे होते थे आपके चीफ कमिश्नर्स होते थे। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है।
और जो वाइसराय होते थे वो तीन साल के लिए आपके सर्व करते थे। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट, इसमें और क्या क्या हुआ था, किन किन के साथ इनका कॉन्फ्लिक्ट आया था, बहमनी किंगडम इन डेक्कन, ठीक है। तो ये सब आप एक बार पढ़ लो, एक बार पॉज करो और पढ़ लो। तो पढ़ लिया इसको, चलो आगे चलते हैं। रिलीजियस पॉलिसी कैसी थी portuguese की? इन्होंने बहुत सारे आपके क्या बनाए, बहुत सारे चर्चेज बनाए, और आपका किस चीज़ के लिए, अपने रिलीजन को स्प्रेड करने के लिए बहुत ही एंथुजियास्टिकली वर्क किया। जैसे मैंने आपको बताया था, इन्होंने अकबर के कोर्ट में दो क्या भेजे थे, प्रीस्ट भेजे थे। उनका नाम आपको याद रखना है, रोडोल्फ अक्वाविया और एंटियो मॉन्सरेट। हालांकि ये दोनों कोई इम्पैक्ट नहीं डाल पाए अकबर के ऊपर। क्यों नहीं डाल पाए? क्योंकि अकबर की एक पॉलिसी चल रही थी उस समय, सुल ए कुल, ठीक है। सुल ए कुल क्या था, ये यहाँ पर सभी रिलीजन्स को बुलाता था और इसने एक बना रखा था अकबर ने इबादत खाना, जहां पर सभी रिलीजियस डिनोमिनेशंस आ सकते थे और अपनी रिलीजियस प्रैक्टिस फॉलो करते थे, और यहीं पर आपका क्या होता था, डिस्कशन होता था बिटवीन डिफरेंट रिलीजियस डिनोमिनेशंस। तो portuguese ने सोचा कि हम भेजेंगे और अगर अकबर कन्वर्ट हो गया क्रिश्चियनिटी में तो ये तो बहुत बढ़िया हो जाएगा, फिर तो portuguese की बल्ले बल्ले, बट ऐसा ना हो पाया। अच्छा चलो आपके लिए एक सवाल, अकबर सबको पता है मुस्लिम थे, मैं ऐसा आपको सवाल पूछूंगा भी क्यों, जो मुझे पता है आप सबको पता है, बट मुस्लिम्स में भी कई सारे सेक्ट होते हैं, शिया होते हैं, सुन्नी होते हैं, अकबर कौन से सेक्ट के थे ये आपको ध्यान बताना है। अगर ये सवाल आप कर पाए तो यानी कि आपकी तैयारी अच्छी खासी है, नहीं कर पाए कोई नहीं, मुझे एक बार याद दिलाना, मैं शायद अगली वीडियो में, या अगर आप कमेंट करके पूछोगे, कमेंट बॉक्स में कोई बच्चा पूछेगा तो मैं वहां पर जरूर उसको बता दूंगा कि अकबर कौन से सेक्ट ऑफ मुस्लिम थे। Clear? Under the Jahangir rule a church was established in Lahore. Same इन्होंने बाद में भी ये कंटिन्यूसली मिशंस भेजते रहे मुगल कोर्ट में, फिर जहांगीर ने इन्हें लाहौर में कोर्ट बनाने की परमिशन दे दी। तो अकबर की रिलीजियस पॉलिसी थी क्या, सुल ए कुल की, जहां पर वो सभी लोगों से मिलकर बात करता था। अब portuguese का ये कंट्रोल लूज हुआ कैसे मुगल कोर्ट से? मुगल कोर्ट में थे लेकिन फिर ये कंट्रोल उनका लूज हो गया कैसे? जब इंग्लिश आए अंडर दी विलियम हॉकिंस, ठीक है, अब वो विलियम हॉकिंस इंडिया आए, उस समय कौन रूल कर रहा था यहाँ? उस समय रूल कर रहे थे जहांगीर, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपके कौन 1606 में ये लोग आए थे, कहाँ पे? इंडिया में आए थे। और अकबर का टाइम पीरियड मैंने बताया 1526 से 1605 का था।
ठीक है, तो यहाँ जब 1606 में आए तो जहांगीर थे कोर्ट में। अब इंग्लिश ने आते ही इतना बड़ा इंपैक्ट कैसे डाल दिया कि उनको सीधा मनसब दे दिया गया 400 रैंक का। अब जो विलियम हॉकिंस थे ना, ये बहुत बढ़िया डिप्लोमेट्स थे। इन्हें पता था जो जहांगीर था वो कौन सी लैंग्वेज उसकी मदर लैंग्वेज थी, टर्किश लैंग्वेज। ठीक है, क्यों? क्योंकि इनके जो ग्रैंडफादर थे, ग्रेट ग्रैंडफादर थे बाबर, उनकी मदर टंग भी आपकी टर्किश थी। अभी आप देखोगे उनकी जो मेमोयर है या ऑटोबायोग्राफी उसका नाम ही है तुजुके बाबरी। नाम याद रखना बच्चों, ये फैक्ट्स हैं, याद रह गए ना तो एग्जाम में बल्ले बल्ले, और नहीं याद रहे तो फिर तो छोड़ो, नेगेटिव मार्किंग आती रहेगी। अब विलियम हॉकिंस थे, वो सीधा गए और उन्होंने तुर्किश में बात करनी स्टार्ट करी, जिससे कि जहांगीर बहुत खुश हुआ और उन्हें मनसब भी दे दिया। हालांकि ये मनसब उन्हें मिला नहीं था लेटर ऑन, ध्यान रख लेना। बट जहांगीर के कोर्ट में धीरे धीरे इंग्लिश का जो वर्चस्व था वो बढ़ना स्टार्ट हुआ, लेकिन जो portuguese थे उनका जो कंट्रोल था वो सबसे या पूरा का पूरा हम बोले तो शाहजहां के टाइम खत्म हुआ। अब ऐसा क्यों? वही उनकी जो पॉलिसी थी मैंने बताया था, कौन सी वाली, परमिट सिस्टम। वो समझते थे कि वो क्या थे, बिगेस्ट या पावरफुल नेवी है। तो इन्होंने क्या करा, कुछ मुगल शिप्स को रोक लिया, ठीक है, जिसमें कि विमेन्स वगैरह भी थी और उनसे भी शायद बदतमीजी वगैरह करी होगी इन्होंने। तो उस वजह से शाहजहां नाराज हो गया। शाहजहां ने बोला अपने जो गुजरात के सूबेदार थे उनको कि जाओ जरा देख के आओ क्या बदतमीजी कर रहे हैं यूरोप portuguese. फिर उन्होंने आए, देखा और फिर इनका पूरा का पूरा इन्फ्लुएंस यहाँ से ख़त्म हो गया। इनके इन्फ्लुएंस खत्म होने के पीछे इंग्लिश का भी हाथ था, क्योंकि इंग्लिश ने ज़्यादा अच्छे से ट्रेड करने में हेल्प करी, क्योंकि portuguese क्या थे, वो अपना कमर्शियल बेनिफिट ज़्यादा देख रहे थे और साथ साथ रिलीजियस भी थे वो, तो वो कन्वर्जन पे भी ध्यान दे रहे थे। तो सबको पता लग रहा था कि इनके थोड़े से मिस्चीवियस एक्टिविटीज़ हैं। नेक्स्ट, कैप्चर ऑफ हुगली। तो portuguese ने हुगली में भी ट्राई किया। अब हुगली कहाँ पर है आपका, ये बंगाल की तरफ पड़ता है, ठीक है। तो वहाँ पर भी उन्होंने सेटलमेंट्स बनाने की कोशिश करी, जहाँ पर इन्होंने सॉल्ट का प्रोडक्शन मैन मोनोपोलाइज्ड कर दिया, ठीक है। और उन्होंने टबैको पे भी ड्यूटी लगाई। बस ये कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। ये था आपका पूरा का पूरा portuguese के बारे में। अब इनका डिक्लाइन क्यों शुरू हो गया, ऐसा क्या गलती कर दी इन्होंने? सबसे इंपॉर्टेंट वीक गवर्नर, कुछ ही गवर्नर थे जो इंपॉर्टेंट थे, जो अच्छे थे। जैसे कि मैं बता चुका हूँ, अल्मीडा अच्छे थे, आपके अल्बुकरेक अच्छे थे, उसके बाद के जितने भी थे वो उतने खास नहीं थे। फिर रिलीजियस पॉलिसी, ये क्या कर रहे थे, फोर्सफुल।
कन्वर्जन कर रहे थे, ठीक है। तो क्रिश्चियनिटी को बढ़ाने के नाम पे फोर्सफुल कन्वर्जन कर रहे थे, जो कि एक सही तरीका नहीं था। अगर आप ट्रेड करने आए तो आप सिर्फ ट्रेड करो, आप रिलीजियस एक्टिविटी में क्यों जा रहे हो। फिर इनका एडमिनिस्ट्रेशन क्यों, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन में भी क्या हो रहा था, करप्शन। जो लोअर ऑफिशियल्स थे वो प्राइवेट ट्रेड भी कर रहे थे, इन्वॉल्व इन पायरेसी। सोचो एक ट्रेडिंग कंपनी खुद ही पायरेसी कर रही है। कन्फ्रंटेशन विद मुगल्स, जो मैं आपको बता चुका हूँ, शाहजहां के टाइम पे एक शिप को कैप्चर करा, ठीक है, और फिर इन्होंने अपना पूरा का पूरा influence from the Mughal court खो दिया। Rise of other European power, जैसे कि कौन-कौन आए थे, डच आ गए थे, ब्रिटिश आ गए थे, ठीक है, मेनली तो इन दोनों ही इन्होंने, इन दोनों ने ही इनको समाप्त कर दिया था, बट फिर बाद में फ्रेंच भी तो थे। Focus on South American continent, इनका फोकस ज़्यादातर साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट्स में ज़्यादा था। क्लियर, चलते हैं। Governor who succeeded Alfonso Albuquerque was weak and Portuguese empire fell apart. Religious policy देख लो, ये इंटॉलरेंट थे, फोर्सफुल कन्वर्जन करने के लिए थे। एडमिनिस्ट्रेशन पायरेसी में था, हीनियस क्राइम्स करते थे, मुगल शिप्स को इन्होंने कैप्चर किया। फिर राइज ऑफ डच वगैरह, तो Brazil was founded by Portuguese in Latin America, तो ब्राज़ील को भी इन्होंने फाउंड किया था, तो फिर इनका ध्यान उधर की तरफ ज़्यादा चला गया। अब यहाँ देख लो फ्रांसिसो दे अल्मीडा, ठीक है, तो ये पूरा याद कर लो आप, इनकी क्या-क्या पॉलिसीज थी। मैं एक बार आपको जूम करके दिखा देता हूँ, आप एक बार इनको अच्छे से पढ़ो, चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप, और नहीं तो आपको अलग से भी मैं ये, आ, प्रोवाइड कर दूंगा। अब यहाँ देख पा रहे होंगे फ्रांसिसो दे अल्मीडा क्या क्या किया था, अल्बुकरेक ने क्या किया था, ठीक है, नीनो दी कुना ने क्या किया था, और फिर इनके बाहर आए थे आपके Martin Alfonso de Sousa. Clear. तो आज का जो ये लेक्चर था, आज का ये हमारा लेक्चर सिर्फ किसके ऊपर बेस्ड था, portuguese के ऊपर बेस्ड था, ठीक है। हमने आज portuguese के बारे में अच्छा खासा पढ़ लिया है। कल का जो लेक्चर होगा उसमें हम बात करेंगे सबसे पहले डच के बारे में, फिर इंग्लिश के बारे में, फिर हम बात करेंगे फ्रेंच के बारे में। क्लियर। तो जुड़े रहिए आप इस इनिशिएटिव के साथ, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह के इनिशिएटिव रेगुलरली लाते रहेंगे। अगर आपको यह अच्छा लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारी geography की सीरीज़ तो चली ही रही है, अब हम साथ-साथ आपके लिए modern indian history की भी सीरीज़ लाए हैं, और हम ट्राई ये करेंगे कि जितना जल्दी हो सके आपका पूरा कोर्स कंप्लीट करा दें बिफोर capf 2023।
तो अगर आपके फ्रेंड्स हैं जो कि CAPF 2023 की तैयारी कर रहे हैं तो आप उनको भी ये सीरीज़ ज़रूर शेयर करें और हमें कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं कि आपको ये सीरीज़ कैसी लगी है। ठीक है, अगर एनी स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट आपको लगता है कि हमें करनी चाहिए तो प्लीज़ वो सजेशन भी हमें दें, हम उनको भी फॉलो करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। तो चलिए बच्चों, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आई होप आप लोग बहुत ही हेल्दी रहें, बहुत ही अच्छे से पढ़ते रहें और एग्ज़ाम क्रैक कर लें।